Hi everyone, how are you all? So आज मैं आपके साथ बात करने वाली हूँ विंटर के डिटॉक्स वाटर के बारे में और Winter Diet Plan के बारे में। कल मैंने आपके साथ एक, एक ऐसी हर्ब या एक ऐसी चीज़ शेयर की थी जिससे आप अपना weight loss अच्छे से कर सकते हो, जिसको आप अपने घर पे बना सकते हो। सो, इस डाइट के साथ आपको वो भी कंटिन्यू करना है जो मैंने एक आपको Fat loss चीज़ बोला था बनाने के लिए, एक पाउडर के फॉर्म में भी बना सकते हो या फिर उसको टैबलेट के फॉर्म में भी बना सकते हो, जिसकी कल मैंने एक वीडियो शेयर की थी। इस डाइट प्लान के साथ आपको इसको कंटिन्यू रखना है। इसके अलावा आप विंटर में कौन सा डाइट प्लान फॉलो कर सकते हो, क्या क्या चीज़ें ले सकते हो और विंटर में बेस्ट डिटॉक्स वाटर कौन सा है, सो आज हम टोटली उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले कौन सा डिटॉक्स वाटर आपको लेना है। डिटॉक्स वाटर लेने के लिए आपको लेना है एक जग पानी, अप्रॉक्सीमेटली वन लीटर। उसको ल्यूक वार्म करना है और उसमें बॉईल करना है आपको थोड़े से पुदीने के पत्ते, एक चम्मच आपको देना है मेथी दाना, एक चम्मच आपको लेना है जो आते हैं ना फेनुग्रिक सीड, मेथरे जिसको बोलते हैं, एक वो लेना है, और एक आपको लेना है तेज पत्ता, और इसको अच्छे से बॉईल करना है पानी में। उसके बाद उसको स्ट्रेन करके आपको सिप सिप करके पूरा दिन आपको पीना है और शाम के छः बजे से पहले पहले इस डिटॉक्स वाटर को फिनिश करना है। अगर आपको हार्मोनल इशू है, weight loss की प्रॉब्लम है, इंचेस लॉस आपको करने हैं, पीरियड्स इरेगुलर हैं, तो ये सब लोग ये रेमेडी को ट्राई कर सकते हैं। इसके आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। आपके weight loss, आपके Fat loss, आपके इंचेस लॉस में भी आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। अभी नेक्स्ट थिंग है कि डाइट प्लान कौन सा फॉलो करना है। जो मैंने कल आपके साथ एक weight loss सप्लीमेंट शेयर किया था जिसको आपको घर पे बनाना है, तो वो उसको आप कंटिन्यू रख सकते हो, ओके। और इसके अलावा जो मैंने डिटॉक्स वाटर बोला है वो भी आपको अपनी डाइट में लेना है। उसके अलावा आपको इस डाइट प्लान में किन किन चीज़ों का पहले ध्यान रखना है, पहले हम वो डिस्कस करेंगे, then मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी पूरा डाइट प्लान कि आपको क्या क्या चीज़ें खानी है और क्या क्या चीज़ें आपको नहीं खानी है, और आप ब्रेकफास्ट में, लंच में, डिनर में, अपने मिड मॉर्निंग स्नैक में आप लोग क्या क्या ले सकते हो। आपको क्या चीज़ करनी है, ट्राई करो कि आप इंटरमिटेंट फास्टिंग डाइट को फॉलो करो। अगर आपसे जैसे आप शॉर्ट डाइट भी फॉलो कर सकते हैं, जैसे ट्वेल्व रेशो ट्वेल्व से आप स्टार्ट कर सकते हो। अगर आपसे सिक्सटीन रेशो एट नहीं होती है तो आप स्टार्टिंग में ट्वेल्व रेशो ट्वेल्व से कर सकते हो, फिर फास्टिंग पीरियड को आप बढ़ा सकते हो धीरे धीरे, उसके बाद आप ईटिंग पीरियड को कम कर सकते हो अगर आपसे स्टार्टिंग में नहीं हो रही है तो। स्टार्ट करो इंटरमिटेंट फास्टिंग, उसके आपका वेट, आपका Fat loss बहुत अच्छे से होगा और आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। इसके अलावा जैसे वेजिटेबल्स बहुत ज़्यादा अवेलेबल हैं तो आप ट्राई करो कि आपको हर मील में वन हैंडफुल या टू हैंडफुल ऑफ वेजिटेबल्स आपको इंक्लूड करनी ही करनी है, जिससे आपकी स्किन अच्छी होगी, आपके हेयर्स अच्छी होंगे, आपका weight loss प्रोसेस भी बहुत अच्छे से होगा और आपको कोई भी गट के रिगार्डिंग कोई भी इशू नहीं आएगा। जैसे लोगों को लाइक कॉन्स्टिपेशन या ब्लॉटिंग होती है तो आपको कोई भी इशू नहीं आएगा अगर आप अपने डाइट में खूब सारी सब्जियों को इंक्लूड करोगे। उसके अलावा इस मंथ में आपको बहुत सारी क्रेविंग होती है चाय की, बट आपको कोशिश करना है कि आप मिल्क टी की बजाय आप लोग हर्बल टी लें जो आपकी बॉडी को डिटॉक्स भी करेगा और आपकी बॉडी को क्लीन करने में भी आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा।
एक हर्बल टी या डिटॉक्स टी अपनी डाइट में ज़रूर इंक्लूड करें instead of milk tea. Milk tea आप ले सकते हो वन स्मॉल कप या टू स्मॉल कप, बट उससे ज़्यादा आप ना लें। इसकी बजाय आप ऐड कर सकते हो, हर्बल टी ऐड कर सकते हो, या फिर आप मैंने बहुत सारी वेट लॉस या Fat loss टी भी मैंने ऐड की हुई है, शेयर की हुई है आप लोगों के साथ, तो आप मेरे यूट्यूब चैनल या मेरे फेसबुक आईडी पे भी चेक कर सकते हो, तो आप उसमें से कोई भी टी ले सकते हो। ट्राई करो कि डिनर जो है वो आपका बहुत ज़्यादा हैवी ना हो। अगर आप उसमें जैसे पालक का सूप, दाल वेजिटेबल का सूप, तो जितने भी सूप्स की वैरायटी होती है वो आप उसमें प्लीज़ इंक्लूड करें। जितना आप उसमें इंक्लूड करोगे उतना आपका जो वेट लॉस प्रोसेस है वो ज़्यादा अच्छे से होगा। तो डिनर में आप सूप्स अपनी डाइट में ज़रूर इंक्लूड करें। इससे क्या होता है कि आपको कभी भी कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम नहीं आती और आपका स्टमक भी अच्छे से क्लियर होता है और आपके अंदर खूब सारी सब्जियाँ भी जाती हैं। अपनी डाइट में फ्रूट्स एंड वेजिटेबल का इंटेक आपको अच्छे रखना है, बट ये मतलब नहीं है कि फ्रूट्स अच्छे हैं तो हम बहुत ज़्यादा फ्रूट लें। वन और टू फ्रूट से ज़्यादा आपको फ्रूट का इंटेक नहीं करना है। अपने स्पून का साइज़ आप लोग छोटा रखें। एक चम्मच आपको लेना है घी ब्रेकफास्ट में, एक चम्मच आपको लेना है लंच में, एक चम्मच आपको डिनर में लेना है। घी या तेल जो भी आपको अच्छा लगता है आप अपने हिसाब से आप यूज़ कर सकते हो। देसी घी आप यूज़ कर सकते हो, सरसों का तेल, नारियल का तेल आप इस्तेमाल कर सकते हो। उसके अलावा और भी कोई वैरायटीज़ जैसे आपको कोई भी ऑलिव ऑयल या ये सब यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, जो भी हमारे इंडियन डाइट के अकॉर्डिंग आप उसको यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा आप ट्राई करो कि वीक में एक बार आप डिटॉक्स ज़रूर करो। सिक्स डे आप लोग डाइट को फॉलो करो, एक दिन आप डिटॉक्स करो। अगर आप ऐसी रूटीन को फॉलो करोगे तो वन वीक में आपका वन और टू के जी बहुत अच्छे से लॉस होगा और आपका मेटाबॉलिज्म भी बूस्ट होगा और आपके वेट लॉस में भी आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। अपनी डाइट में तीनों मील्स में आपको प्रोटीन लेना है। आप जितना प्रोटीन अच्छे से लोगे, जितने भी हमारे वे मतलब जैसे जो हमारे नेचुरल सोर्स है प्रोटीन के, मैं कोई पाउडर की बात नहीं कर रही हूँ, जैसे हमारा पनीर, राजमा, चने, उसके अलावा हमारे स्प्राउट्स, दाल, ये सब हमारे प्रोटीन के सोर्सेज हैं। तो ट्राई करना है आपको कि तीनों मील्स में आप अपने प्रोटीन को ज़रूर लो। जितना प्रोटीन अच्छे से लोगे, एक तो आपका वेट लॉस और आपका Fat loss, आपके इंचेस लॉस बहुत अच्छे से होंगे। उसके अलावा आपका बॉडी जो है उसमें आपके बोन स्ट्रॉन्ग होंगी, आपके मसल स्ट्रॉन्ग होंगे। तो ये छोटी छोटी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। उसके अलावा बात करते हैं Diet Plan में। मॉर्निंग ड्रिंक में आप ले सकते हो मेथी दाना का पानी। क्या करना है, ये सब ड्रिंक्स को आपको ओवरनाइट इन्फ्यूज़ करना है। नेक्स्ट मॉर्निंग उसको ल्यूक वार्म करना है, then stand करके उसको सिप सिप करके पी लेना है। एक से दो गिलास पानी आप ले सकते हो और आपको वन टीस्पून तक क्वांटिटी आपने हर इंग्रेडिएंट की रखनी है। आप मेथी दाना वाटर ले सकते हो, दालचीनी का पानी ले सकते हो, जीरा वाटर ले सकते हो, अजवाइन का पानी ले सकते हो। उसके अलावा या फिर आप एलोवेरा जूस भी ले सकते हो। एलोवेरा जूस को आपको एक गिलास गर्म पानी में ल्यूक वार्म वाटर में आपको डालना है थर्टी एम एल, ओके, तो आप उसको मिक्स करके आपको पी लेना है। या फिर आप व्हीट ग्रास जूस ले सकते हो, बार्ले का जूस भी ले सकते हो। बार्ले ग्रास का जूस आपको इजीली मार्केट में मिल जाएगा।
और जो इन्फ्यूज़ वाटर है, आपको ओवरनाइट इन्फ्यूज़ करने हैं, नेक्स्ट मॉर्निंग उसको ल्यूक वार्म करें, देन उसको स्ट्रेन करके आपको ले लेना है। मिड मॉर्निंग स्नैक जो हमारा 11 टू 12 के इन बिटवीन होता है, आपको उसमें लेनी है 100 ग्राम्स ऑफ सैलेड, जिसमें आप बीटरूट इंक्लूड कर सकते हो या आप कुकुम्बर इंक्लूड कर सकते हो, कैरेट इंक्लूड कर सकते हो, तो जो भी आपकी सिटी में ईजिली अवेलेबल है आपने वो ही लेना है। ओके, सो आपको सैलेड लेना है और एक सीजनल फ्रूट, कोई भी सीजनल फ्रूट जो आपकी सिटी में ईजिली अवेलेबल हो तो आपने एक फ्रूट आपको लेना ही लेना है। 80 ग्राम्स तक आप ले सकते हो। ये आपके रहा मिड मॉर्निंग स्नैक का टाइम, उसमें आपको लेना है 100 ग्राम सैलेड, 80 ग्राम्स का आपको एक फ्रूट लेना है, जो आपका टाइमिंग रहेगा 11 से 12 बजे के बीच में। उसके बाद आपको लेना है मिड मॉर्निंग स्नैक में आप लोग ले सकते हो green tea, tea, milk tea ले सकते हो, ग्रीन टी ले सकते हो, कॉफ़ी ले सकते हो, जो आपको पसंद है। इन तीनों में से आप एक चूज़ कर सकते हो, या फिर आप हर्बल टी। आपको साथ में लेना है एक होम मेड लड्डू, जिसकी रेसिपीज मैंने बहुत सारी शेयर की हैं। विंटर स्पेशल लड्डू, पंजीरी के लड्डू, बहुत सारे ऐसे मैंने शेयर किए हुए हैं, ड्राई फ्रूट्स के लड्डू। तो आप कोई भी 80 ग्राम्स तक एक लड्डू बना के ले सकते हो। मेक श्योर आपको कैलोरीज का और आपको क्वांटिटी का बहुत ध्यान रखना। आप जितनी क्वांटिटी का ध्यान रखोगे आपका वेट लॉस प्रोसेस उतने ही अच्छे से होना स्टार्ट हो जाएगा। सो, ये रहा आपका मिड मॉर्निंग का स्नैक। अगर आपको लड्डू नहीं लेना है तो आप लोग ले सकते हो one handful of means hundred grams आप मखाना ले सकते हो रोस्ट करके, 100 ग्राम्स तक आप चना ले सकते हो रोस्टेड, 100 ग्राम्स ऑफ पीनट्स आप ले सकते हो। इसके अलावा 100 ग्राम्स ऑफ मामरा की जो बेल होती है आप वो ले सकते हो। तो आपने इसमें से कोई भी एक स्नैक ही चूज़ करना है। ये रहे आपके मिड मॉर्निंग का स्नैक। उसके बाद हम बात करते हैं, अगर आपको पीसीओडी, पीसीओएस है या फिर थायराइड है तो आपको रात को मिल्क नहीं लेना है। ओके, सो अगर आपको इनमें से कोई भी इशू नहीं है तो आप मिल्क ले सकते हो रात को सोने से पहले। One small cup without sugar, आपने उसमें डालना लिटिल बिट ऑफ टर्मरिक और उसको अच्छे से बॉईल करके आपको पीना है। ये तो मैंने बात की आपके तीनों स्नैक्स के बारे में, mid morning, mid evening and रात को सोने से पहले एटलीस्ट आपको nine thirty to ten o'clock तक उसको फिनिश कर लेना है। ट्राई करो कि आपकी सात से आठ घंटे की नींद पूरी हो। इसके अलावा आपको तीन लीटर पानी कंजप्शन करना है। आपको एक्टिविटी ज़रूर रखनी है। आप जितनी एक्टिविटी अच्छे से रखोगे आपका मेटाबॉलिज्म बूस्ट होगा, आपका वेट लॉस प्रोसेस भी उतने अच्छे से होगा। सो एक्टिविटी के लिए आप वॉक कर सकते हो, लिटिल बिट ऑफ घर पे योगा कर सकते हो, एक्सरसाइज कर सकते हो, बट कुछ भी एक्टिविटी ज़रूर रखो जिससे आपका वेट लॉस प्रोसेस भी अच्छे से हो। देन अभी हम बात करते हैं ब्रेकफास्ट की, लंच की, डिनर की। ब्रेकफास्ट में आप क्या क्या ले सकते हो? आप टू टू स्पून तक आप डाल सकते हो पीनट्स, थर्टी ग्राम्स तक आप ले सकते हो पोहा, उसमें खूब सारी सब्जियां डालें और पीनट पोहा बना सकते हो। आप टू हैंडफुल ऑफ वेजिटेबल्स डालें और थोड़ा सा आप डालें दलिया, तो आप दलिया ले सकते हो खूब सारी सब्जियां डाल के। ये याद रखना है कि हर चीज़ में आपको वेजिटेबल का इंटेक अच्छे से करना है। आप बनाना की स्मूदी ले सकते हो, बनाना लो, थोड़ा सा मिल्क लो, वन डेट्स डालो या वन और टू डेट डालो और उसको ब्लेंड करके आप ले सकते हो, जो आपके लिए ईजी भी रहेगा। इसके अलावा आप वन पनीर का सैंडविच ले सकते हो, एक कर्ड सैंडविच ले सकते हो। ये सब रेसिपीज आपको मेरे यूट्यूब पे मिल जाएंगी, तो आप वहाँ पे सर्च भी कर सकते हो। ये सब रेसिपीज बहुत आसान भी हैं।
आप एक हंग कर्ड का सैंडविच भी ले सकते हो, दही में खूब सारी सब्जियां मिला के, इसकी रेसिपी मैंने शेयर भी की थी आज। इसके अलावा आप ले सकते हो, अगर आप नॉन वेजिटेरियन हो तो एगिटेरियन हो तो एग्स का ऑमलेट लेके वन ब्राउन ब्रेड के स्लाइस के साथ भी आप ले सकते हो। इसके अलावा आप ले सकते हो इडली, टू इडली लो, साथ में सांभर आप बना के, पर चटनी आपको नहीं लेनी है। तो उसके अलावा ओट मील ले सकते हो, ओट्स को सोक करना है ओवरनाइट, नेक्स्ट मॉर्निंग उसमें मिल्क डालो, थोड़े से ऊपर से रोस्टेड सीड्स डालो और फ्रूट्स डाल के आपका एक मील अच्छे से रेडी हो जाएगा। तो इसमें से आपको कोई भी एक चीज़ चूज़ करनी है। Then mid morning snack के बारे में मैंने आपको बताया। अब आती है ब्रेकफास्ट जो अब आपको नाइन थर्टी तक करना है। मिड मॉर्निंग स्नैक आपका इलेवन टू ट्वेल्व के इन बिटवीन होना चाहिए। लंच में आपको लेनी है मिलेट की रोटी। मिलेट की रोटी बनाने के लिए आप बाजरे की रोटी ले सकते हो, ज्वार की रोटी ले सकते हो, जौ की रोटी ले सकते हो, बट अभी जैसे काफ़ी सारी सिटीज़ में विंटर्स आ गई हैं तो उनके लिए बाजरे की रोटी अच्छी है। या फिर आप ले सकते हो आ, मक्की की रोटी भी, भी बहुत अच्छी है। वन मक्की की रोटी बना के आप उसमें उसके साथ, बट अब आपने साथ में क्या लेना है, आपने साथ में लेना है कोई भी एक प्रोटीन। प्रोटीन में आप दाल ले सकते हो, कोई भी दाल। इसके अलावा आप राजमा की सब्जी बना के ले सकते हो, चना की सब्जी ले सकते हो, पनीर की भुर्जी, पनीर की सब्जी, पनीर में खूब सारी सब्जियां डाल के सॉटेड वेजेस जैसा बना सकते हो। या फिर आप ले सकते हो टोफू की सब्जी, या फिर आप कोई भी एक सब्जी बना के जैसे पालक पनीर हो गया या फिर दाल पालक हो गया, तो इसमें से आप कोई भी एक सब्जी ले सकते हो, या फिर सोया की सब्जी जिसको हम न्यूट्री बोलते हैं वो भी आप ले सकते हो। अगर आप सब्जी ले रहे हो सिंपल जैसे गाजर आलू मटर, साथ में आपको एक कटोरी दही लेना है, ठीक है। ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है। ये आपकी हो गई लंच की option, you can choose any one according to your choice. Okay, so make sure अगर आप राइस लेने वाले हो तो राइस आपको वन हैंडफुल लेनी है, टू हैंडफुल आपको उसमें डालनी है सब्जियां और थर्टी ग्राम्स आप पनीर या सोया उसमें इंक्लूड करो ताकि आपको प्रोटीन भी अच्छे से मिल सके। सो ये रहा आपकी लंच की ऑप्शन, आप उसमें से कोई भी एक ऑप्शन चूज कर सकते हो। मेक श्योर कि आपको अपने लंच के मील के साथ आपको चाय कॉफ़ी ऐसा कुछ भी नहीं लेना है। अगर आपको कुछ भी गर्म लेने का मन है तो आप आफ्टर फोर्टी मिनट्स हर्बल टी ले सकते हो, बट आपको मिल्क टी साथ में नहीं लेनी है। सैलेड आपको साथ में नहीं लेना है, वो आपको लेना है मिड मॉर्निंग स्नैक में। दोनों का टाइमिंग जो होता है, एब्जॉर्प्शन जो होता है उसका अलग प्रोसेस होता है और उसका अलग होता है। पकी हुई सब्जियों को थोड़ा टाइम लगता है, कच्ची सब्जियां जल्दी डाइजेस्ट हो जाती हैं। सो इसलिए बोला जाता है कि दोनों को आप लोग अलग अलग लें ताकि उसके न्यूट्रिएंट्स जो है वो आपके बॉडी में अच्छे से एब्जॉर्ब हो सकें। Then evening snack मैंने आपको बताया। Then dinner में जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आपको लेनी है सूप या फिर आप सॉटेड वेजेस ले सकते हो। अब आप कौन कौन से सूप ले सकते हो? पालक का सूप, पालक को बॉईल करो, then blend करो, जिंजर गार्लिक को सॉटेड करो, उसका तड़का लगाओ थोड़ा सा और उसमें डाल के उसको अच्छे से बॉईल करो, ऊपर से थोड़ा सा पनीर ग्रेटेड करोगे तो आपका वो रेडी हो जाएगा। दाल और पालक का सूप आप ले सकते हो, दोनों को बॉईल करो, ब्लेंड करो तो आपका रेडी हो जाएगा। वेजिटेबल का सूप आप ले सकते हो, कैरेट बीटरूट का सूप आप ले सकते हो। इसके अलावा अगर आपको इसमें से कुछ भी नहीं लेना है, सेवेंटी ग्राम्स तक या फिफ्टी ग्राम्स तक पनीर टिक्का ले सकते हो। पनीर को रोस्ट करो, अगर रेसिपी पूरी चाहिए तो यूट्यूब पे आप देख सकते हो।
इसके अलावा मशरूम और खूब सारी सब्जियां डाल के एक अच्छा सा एक सॉर्टेड वेजेस जैसा आप बना सकते हो, वो आपके लिए बहुत अच्छा है। इसके अलावा आप और क्या ले सकते हो, अगर कोई भी ऑप्शन नहीं है तो वन रोटी प्लस सब्ज़ी आप ले सकते हो, वो आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। उसके अलावा अगर आपको और कुछ चटपटा खाने का मन है तो आप अपने घर पे वन और टू अगर बट ये आपको लेना है मंथ में सिर्फ एक बार, ऐसा अगर आपका कुछ चीट मील करने का मन करता है तो आप फिर ले सकते हो। घर पर आप अपने खूब सारी सब्जियां पनीर डाल के एक पाव भाजी बना सकते हो, इसमें आप वन और टू वीट के बन ले सकते हो। बट ये आपका अगर आपका कुछ चीट मील करने का मन करता है तो वंस अ मंथ आप उसको ले सकते हो। तीन लीटर पानी आपको पीना ही पीना है, एक्टिविटी आपको डेली रखनी ही रखनी है। अगर उसके साथ इसके अलावा आप सॉर्टेड वेजेस ले सकते हो। इसके अलावा आप ले सकते हो दाल और दलिया बना के ले सकते हो, दलिया में खूब सारी सब्जियां डाल के ले सकते हो। तो ये काफ़ी सारी ऑप्शंस मैंने आपको दे दी हैं, आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग इसमें से कोई भी डाइट ले सकते हो, कोई भी ऑप्शन चूज़ कर सकते हो। ओके, सो उसके अलावा ये सब छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखना, जो मैंने आपके साथ Fat loss एक बोला था घर पे बनाने वाली छोटी सी पिल है जो आप घर पे बना सकते हो घर के इंग्रेडिएंट से, जो आपके एक्स्ट्रा फैट को लॉस करेगी, जिसकी रेसिपी मैंने आपके साथ कल शेयर की थी, वो अपनी डाइट में ज़रूर इंक्लूड करें। स्टार्टिंग में मैंने एक डिटॉक्स वाटर बताया है, उसको भी अपनी डाइट में ज़रूर इंक्लूड करोगे तो वन मंथ में फोर टू फाइव के जी तक आप अच्छे से लॉस कर लोगे। अगर आप एज इट इज़ फॉलो करोगे, अगर अपनी मर्जी से ऊपर नीचे करोगे तो फिर मैं उसकी कोई गारंटी नहीं देती हूँ। Okay, so as it is follow करो, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। वर्कआउट ज़रूर करना बिकॉज वो आपको एक्टिव रखेगा, आपका मेटाबॉलिज्म बूस्ट रहेगा। पानी खूब सारा ज़रूर पीना, सब्जियां खूब सारी डाइट में ज़रूर इंक्लूड करना, बिकॉज अगर मैं सब्जियों का नाम लेती हूँ ना तो लोग सिर्फ अनियन, टमाटो, कैप्सिकम बस, बट अभी बहुत सारी वेजिटेबल्स अवेलेबल हैं, मटर है, गाजर है, मशरूम है, तो अकॉर्डिंग टू योर चॉइस आप आपके सिटी में जो इजीली अवेलेबल हैं खूब सारी सब्जियां लें ताकि आपको कॉन्स्टिपेशन, ब्लॉटिंग ये सब इश्यूज ना आए। ओके, सो जैसे एज इट इज़ बनाया गया वैसे फॉलो करोगे तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। अगर और भी कुछ आपके इस प्लान के रिगार्डिंग क्वेरीज हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना, तो मैं आपके क्वेश्चंस का रिप्लाई ज़रूर करूंगी। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब के लिए आप उसको फॉलो करें और मुझे ज़रूर बताना कि आपने इसे कितना weight loss किया है। बाय बाय, टेक केयर, अच्छा खाना खाइए, फिट रहिए, हेल्दी रहिए।